हैरान हो गए टाइटल पढ़कर, पर यह बात सच है दोस्तों, सहजन ड्रमस्टिक कर सकती है 300 से भी ज़्यादा रोगों का उपचार। अधिकतर लोग सहजन यानी कि ड्रमस्टिक को सांबर या दाल में डालने के लिए ही जानते हैं, पर बहुत कम लोग जानते हैं कि सहजन ड्रमस्टिक यानी कि मुनगा जड़ से लेकर फूल और पत्तियों तक सेहत का खजाना है। इसमें कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होते हैं। आयुर्वेद में 300 रोगों का सहजन से उपचार बताया गया है। इसीलिए आज मैं आपको सहजन का इस्तेमाल कैसे हम अपने खान-पान में कर सकते हैं वो बताऊंगा। नॉर्थ इंडिया में ड्रमस्टिक यानी कि सहजन को बहुत कम इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि हम लोग इसका गुण जानते ही नहीं। जबकि एक अध्ययन के अनुसार सहजन में दूध से चार गुना ज़्यादा कैल्शियम और दो गुना ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। प्राकृतिक गुणों से भरपूर सहजन अपने औषधीय गुण से भरपूर है और इसकी फली के अचार और चटनी भी कई बीमारियों से मुक्ति दिलाने में सहायक होते हैं। पुरुषों के लिए ड्रमस्टिक बहुत ही ज़रूरी सब्जी है। इसके इस्तेमाल से उनके स्पर्म काउंट बढ़ते हैं तथा उनकी कमजोरी भी दूर होती है। जिन पुरुषों को शारीरिक कमजोरी होती है उनको ड्रमस्टिक का इस्तेमाल जरूर ही करना चाहिए। आइए आज मैं आपको ड्रमस्टिक की एक बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनानी सिखाऊंगा, जो हफ्ते में लगभग एक बार तो जरूर ही बनाएं और अपने बच्चों को जरूर खिलाएं। आइए शुरू करते हैं ड्रमस्टिक की यानी कि सहजन की स्वादिष्ट सब्जी हम कैसे बना सकते हैं। नॉर्थ इंडिया में इस सब्जी को हम अक्सर नहीं बनाते, तो आइए शुरू करते हैं सहजन की सब्जी बनानी। आज मैंने ली है 300 ग्राम सहजन यानी कि ड्रमस्टिक। सबसे पहले ड्रमस्टिक्स को अच्छी तरह धोना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नॉर्थ इंडिया में ये साउथ इंडिया से ही आती है, इसलिए ये ज़्यादा फ्रेश नहीं होती। कोशिश करिए कि जितनी फ्रेश हो सके उतनी फ्रेश ही खरीदें। और इसको काटना भी एक कला है, क्योंकि इसकी ऊपर की सतह बहुत मजबूत होती है। तो इसको इस तरह से हम काटेंगे, एक तरफ से चक्कू से हम काटेंगे और दूसरी तरफ से ये जो उसका हार्ड छिलका है इसको इस तरह से दोनों तरफ से हम निकाल देंगे। ये देखिए, दोबारा देखेंगे, क्योंकि ये बहुत हार्ड होता है, ये हमारे मुंह में आएगा। पौष्टिक तो बहुत होता है पर थोड़ा हार्ड होता है, इसलिए हम सब्जी बनाने के लिए इसको ऊपर से इस तरह से उतार लेंगे और इसको साइड में रख देंगे। इसको भी हम फेंकेंगे नहीं। तो ये हमारी सारी ड्रम स्टिक्स जो है मैंने लगभग एक इंच के टुकड़ों में काट ली हैं और ये इसके ऊपर के हार्ड छिलके बच गए हैं। ये देखिए, इनको भी अब हम फेंकेंगे नहीं, क्योंकि इसमें भी उतने ही पौष्टिक तत्व हैं जितने कि drum stick में, क्योंकि ये उसकी खाल है। तो इसको भी हम फेंकेंगे नहीं, इसका भी हम पूरा इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि वेजिटेबल स्टॉक का इस्तेमाल करते हैं, इसका हम स्टॉक बनाएंगे उबाल कर। चलिए, इसके अलावा मैंने लिए हैं चार मीडियम साइज़ के आलू, क्योंकि बच्चों ने खाना है इसलिए आलू मिक्स करने ज़रूरी हैं, नहीं तो आप अगर आपने किसी बीमारी के कारण खाना है तो आलू आप अवॉइड भी कर सकते हैं, अकेले ही drum stick की सब्जी बना सकते हैं। इसके अलावा मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को बारीक चॉप कर लिया है और तीन मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बिल्कुल बारीक काट लिया है। इसके अलावा पाँच से छः मैंने लहसुन की कलियां तथा लगभग आधे इंच का अदरक का टुकड़ा मैंने अच्छी तरह पीस लिया है और मैंने चार से पाँच ली हैं हरी मिर्च, जिनको बारीक काट लिया है। आप स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। खड़े मसालों में मैंने लिया है वन फोर्थ चम्मच ज़ीरा और वन फोर्थ चम्मच ही मैंने ली है पीली सरसों और लगभग एक पिंच मैंने इसमें डाली है हींग, जो हम सबसे पहले ऑयल में डालेंगे। और मसालों में मैंने लिया है वन फोर्थ चम्मच हल्दी यानी कि टर्मरिक पाउडर और दो छोटे चम्मच यही वाले मैंने लिए हैं नमक के। ये एक हो गया और ये दो। इसके अलावा मैं डेढ़ चम्मच ये वाले डालूंगा आपके धनिया पाउडर के। धनिया पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा ही डालेंगे, मैं थोड़ा सा और डाल देता हूँ। और वन फोर्थ चम्मच ही इसमें कुटी हुई लाल मिर्च और वन फोर्थ चम्मच ही इसमें मैं डालूंगा गरम मसाला। ये हमारे बाद में डालने वाले मसाले हैं जो सब्जी थोड़ी सी पकने के बाद डालेंगे। ये रहा हमारा आधा चम्मच गरम मसाला। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हमारी ये कढ़ाई गर्म हो गई है। मैं इसको बनाने वाला हूँ सरसों के तेल में, तो इसमें मैं डेढ़ चम्मच सरसों का तेल डालूंगा। ये जब सरसों का तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए, इसमें से धुआं उठ जाए ताकि इसका कड़वापन दूर हो जाए, तब इसमें हम डालेंगे अपने खड़े मसाले। जो तीन खड़े मसाले थे सबसे पहले वो डल देंगे ये जगह। और जब ये क्रैक होने शुरू हो जाए, लगभग तीस सेकंड के बाद ही हम इसमें डालेंगे। अगर ज़्यादा करेंगे तो ये काले नहीं होने चाहिए। तीस सेकंड बाद ही हम इसमें अपना लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और उनको लहसुन अदरक के पेस्ट को 10 सेकंड भून कर, ज़्यादा नहीं भूनेंगे, 10 सेकंड के बाद ही हम डाल देंगे चॉप किए हुए ये प्याज और लगभग इनको एक मिनट तक हम भूनेंगे।
जब तक ये हमारे प्याज भुनते हैं तब तक हम अपने स्टॉक का तैयारी कर लेते हैं। हम दो गिलास हम पानी डालेंगे और उसमें जो हमारे छिलके थे ड्रम स्टिक्स के, उनको ही डाल देंगे और तब तक हम इसको उबालेंगे जब तक कि ये पानी आधा ना रह जाए और इन छिलकों का जितना भी एक्सट्रैक्ट है, जितने भी गुण है इसमें, वो पानी में आ जाएं और वो फिर हम स्टॉक डालेंगे अपनी इसी सब्जी में। चलिए इसको उबलने के लिए मैं रख देता हूँ। चलिए हमारे प्याज भी लगभग तैयार हो गए हैं। अब इसमें हम डालते हैं स्लाइस किए हुए आलू, क्योंकि बच्चों ने तो यही आलू ही खाने हैं। <laughs> चलिए आलूओं को लगभग एक मिनट तक हम इस प्याज में और इन मसालों में भूनेंगे और उसके बाद हम अपने चॉप किए हुए हरी मिर्च, तीन चार हरी मिर्च जो मैंने चॉप करी हुई थी, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, और टमाटर हम इसमें डाल देंगे और इनको हम दो से तीन मिनट तक भूनेंगे ताकि तेल हमारा थोड़ा सा बाहर आ जाए। जब तेल बाहर आ जाए तो समझिए कि ये हमारे मसाले तैयार हो गए हैं और समय आ गया है हमारे मसाले डालने का। ये देखिए अब सारे हम अपने सेकंड मसाले जो हल्दी और मिर्च, नमक, धनिया पाउडर और गरम मसाले का पाउडर था, उसको हम इसमें मिक्स कर देंगे। ओहो हो, क्या खुशबू आनी शुरू हो गई। आहा हा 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 हा। अभी तो मेन चीज़ तो इसमें डलनी रह ही गई हमारी ड्रम स्टिक्स यानी कि सहजन की फलियां। तो हम अपनी drum sticks भी इसमें डाल देते हैं और इसको हम थोड़ा सा अच्छी तरह आपस में मिक्स कर दें ताकि सारा मसाले जो है इस पर अच्छी तरह कोट हो जाए हमारी drum sticks पर। और फिर इसको हम मीडियम गैस करके ढक कर रख देंगे लगभग 10 मिनट के लिए। और जब 2 मिनट हो जाएं तब हम इसमें डालेंगे अपनी drum stick का स्टॉक, जो इसका हमने छिलकों में से इसका पूरा एक्सट्रैक्ट निकाला था। हम इसी पानी को यूज़ करेंगे, ये देखिए। और फिर इसको दोबारा हम 8 मिनट के लिए और ढक कर रख देंगे। बीच-बीच में हम इसको देखते रहेंगे और थोड़ा सा हिलाते रहेंगे ताकि कहीं नीचे ना लग जाए। एक चीज़ और याद आई दोस्तों, वो सोने पे सुहागा करेगी इसके टेस्ट में, वो है आमचूर पाउडर। तो मैं लगभग आधा चम्मच आमचूर पाउडर भी इसमें डालूंगा। ये देखिए थोड़ा सा खट्टा टेस्ट भी आना चाहिए ताकि आ जाए मज़ा।
बस 10 मिनट बाद ये देखिए हमारी सहजन की फलियां तैयार हो गई हैं। ये सब्ज़ी नॉर्थ इंडिया में बहुत कम लोग बनाते हैं, पर इस वीडियो के बाद मुझे यकीन है कि इसके फ़ायदों को जानते हुए सभी लोग सहजन यानी कि ड्रम स्टिक्स की सब्ज़ी कम से कम हफ्ते में एक बार ज़रूर बनाएंगे और कई बीमारियां, लगभग 300 बीमारियों से दूर रहेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छी लगे तो शेयर और लाइक भी कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।